Dear aspirant, Manu Academy में स्वागत है आप सभी लोगों का। यहाँ पे फिर से हम एक बार आपके राजस्थान MVSI के कट ऑफ की बात करने वाले हैं। अभी आप लोगों का रिजल्ट आया कुछ टाइम पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उसके बाद भी मैंने एक वीडियो बनाया था, बट उस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी और मुझे पर्सनल मैसेज भी और आपके Telegram में आप लोगों ने खुद भी देखा होगा कि काफ़ी सारा डिस्कशन हो रहा है कि कितना वेरिएशन होगा, कितना वेरिएशन होगा। तो मुझे आप पर्सनली मैसेज भी करते हो कि सर मैं इस कैटेगरी से हूँ, मेरे इतने मार्क्स हैं, इतना कट ऑफ गया है, क्या मेरा सिलेक्शन हो गया या नहीं होगा। तो मुझे लगा कि एक छोटा सा वीडियो बना देते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली हम डिस्कस करेंगे कि कैटेगरी वाइज आपका फाइनल Cut-off क्या एक्सपेक्टेड है, क्या जा सकता है। तो चलिए, ये तो सारा पुराना डाटा है, मैंने आपको पहले भी दिखाया है। पहले वीडियो अगर आप लोगों ने देखा होगा तो पता भी होगा, ये मेरे डिफरेंट प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हो। और ये इससे पहले Cut-off मैंने बनाया था, एकदम स्टार्टिंग का Cut-off है जब आपकी प्रोविजनल आंसर की नहीं आई थी। और ये आंसर की बात का मैंने Cut-off बनाया है जो मैंने रेड में हाईलाइट किया है, ये Cut-off आपके इसी के आसपास का है। तो मतलब आप कह सकते हो अप्रोक्सीमेट Cut-off का जो प्रेडिक्शन था वो ठीक था। अब हम बात करते हैं कि जो ये हमारा Cut-off आया है डीबी के लिए, ये थ्री टाइम है, तो इसमें चेंजेज क्या-क्या हो सकते हैं। इससे पहले वाले जो मैंने वीडियो बताया था, बनाया था, उसमें मैंने रफली एक आइडिया दिया था आपको थ्री टू फाइव मार्क्स का। फिर काफ़ी सारे लोगों ने मैसेज करना स्टार्ट कर दिया कि सर बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं जो बता रहे हैं कि ये होगा वो होगा। तो मुझे लगा कि एक क्लैरिफिकेशन आपको दे देता हूँ, कैटेगरी वाइज बता देता हूँ आपको कि क्या-क्या चेंजेस पॉसिबल हैं और क्यों पॉसिबल हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग जनरल कैटेगरी का। हालांकि जनरल कैटेगरी में भी इन्होंने कई सारी सब कैटेगरी बनाई हुई है। ये सब कैटेगरी आपके फीमेल से रिलेटेड हैं, जैसे कि विंडोज़, ये फीमेल जनरल फीमेल की बात है, फिर डिवोर्स की बात है, ये सारे हैं। तो जनरल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको Cut-off नज़र आ रहा है, that is 266 के आसपास ये Cut-off है। मेरे हिसाब से जो जनरल कैटेगरी का फाइनल Cut-off होगा सिलेक्शन के लिए, इसमें थ्री टू फाइव मार्क्स का वेरिएशन आएगा। ये मेरा प्रेडिक्शन है, अगेन ये प्योर प्रेडिक्शन ही है। और मैं थ्री टू फाइव मार्क्स ही क्यों कह रहा हूँ, बहुत सारे आप कह रहे हो कि यूट्यूबर बहुत ज़्यादा बता रहे हैं। मेरा ऐसा मानना है और जो मैंने मेरी ऐसी एनालिसिस जो है कि जो कैंडिडेट जिनके मार्क्स काफ़ी अच्छा होता है वो जनरल कैटेगरी में सेलेक्ट होते हैं। तो जो अच्छे कैंडिडेट होते हैं, जब आप एक मार्क्स को एनालाइज करोगे तो स्टार्टिंग के जो मार्क्स होते हैं उनमें वेरिएशन बहुत कम होता है। मतलब एक नंबर भी आप कम ज़्यादा करते हो तो पंद्रह बीस बच्चे अप डाउन हो जाते हैं। तो क्यों होते हैं ऐसा? होना भी चाहिए, क्योंकि वहाँ पे सारे अच्छे बच्चे सेलेक्ट हैं जिनके बहुत अच्छे मार्क्स हैं, तो वहाँ पे वेरिएशन बहुत तेज़ी से होता है। मतलब एक नंबर बढ़ाओगे तो बहुत सारे बच्चे अप डाउन्स होते हैं। तो मुझे लगता है कि जो आपकी जनरल की शीट है, प्योर जनरल की शीट की मैं बात कर रहा हूँ, वहाँ पे आपका अगर थ्री टू फाइव मार्क्स का वेरिएशन आएगा फाइनल Cut-off में, मतलब ये मार्क्स बढ़ जाएंगे। जैसे हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पे सिक्सटी सिक्स है तो सेवेंटी के आसपास मेरे हिसाब से Cut-off आपकी जानी चाहिए, फाइनल Cut-off, सिलेक्शन वाली Cut-off जो लास्ट जनरल कैंडिडेट सेलेक्ट होगा उसके आसपास होनी चाहिए। ये मैंने पहले भी कहा था, पर जो कैटेगरी है उसका मैंने वहाँ पे डिस्कशन नहीं किया था, इसलिए यहाँ पे कर रहा हूँ।
फीमेल की बात करें तो फीमेल में वेरिएशन थोड़ा ज़्यादा आएगा, क्योंकि जो नंबर ऑफ सीट्स होती हैं फीमेल की, जैसे यहाँ पे 16 सीट है आपकी जनरल में फीमेल की, तो यहाँ पे जो डेंसिटी होगी ना वो उस रेशियो की नहीं होगी। अब मान लीजिए किसी फीमेल का 210 नंबर है तो हो सकता है जो उसकी जस्ट नीचे वाली फीमेल हो ना उसके 205 नंबर हो सकते हैं, 202 हो सकते हैं, 200 नंबर हो सकते हैं। तो ये वेरिएशन आएगा, ये वेरिएशन जनरल वाले जो सीट होती है उस पर नहीं होता है। तो फीमेल के सीट का जो मार्क्स होगा, जो फाइनल सिलेक्शन होगा, यहाँ पे मुझे लगता है जनरल वाली जो फीमेल है 10 से 15 नंबर का डिफरेंस आ सकता है। मतलब अगर आपके इस Cut-off से 10 से 15 नंबर ज़्यादा हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, कर सकती हैं बेसिकली कि आपके फाइनल लिस्ट में नाम होने चाहिए। मतलब ये एक्सपेक्टेशन ही है, प्रेडिक्शन ही है। और ये वाले जो दो कैटेगरी हैं इनके बारे में डिस्कशन नहीं किया जा सकता, क्योंकि इसके बारे में प्रेडिक्शन मुश्किल है, क्योंकि इनमें बहुत हो सकता है किसी का 100 नंबर हो, दूसरे का सीधा 50 नंबर हो, 40 नंबर हो, तो इसमें जो डेंसिटी होती है एकदम से रैंडम होती है, तो इसका प्रेडिक्शन पॉसिबल नहीं है, इसलिए मैं इन दोनों का प्रेडिक्शन नहीं लिख रहा हूँ। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी का जो Cut-off आपका गया है 247.5 के आसपास गया है। यहाँ पे मुझे लगता है यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं रहेगा, बट इससे ज़्यादा रहेगा। जनरल कैटेगरी से जो रिजर्व कैटेगरी हैं उनका वेरिएशन हमेशा ज़्यादा होगा। कभी भी आप कहीं का भी डाटा उठा के एनालिसिस करोगे तो ये आपको मिलेगा। और इसके पीछे लॉजिक जो है मैंने आपको वही बताया कि जो अच्छे बच्चे होते हैं सबका मार्क्स एकदम सिमिलर टाइप के आते हैं, बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं रहते हैं, इसीलिए वो जनरल कैटेगरी में सेलेक्ट होते हैं। तो यहाँ मुझे लगता है कि सिक्स टू एट मार्क्स का वेरिएशन आ सकता है, फाइव टू सेवन का भी हो सकता है, मतलब एक दो नंबर कम ज़्यादा हो सकता है, बट मुझे लगता है कि ये सेफ जोन है। सिक्स टू एट मार्क्स अगर इतने चेंजेज हैं तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, मतलब इतने प्लस पॉइंट हैं, प्लस मार्क्स हैं आपके, तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पे फीमेल की बात करें, अगेन फीमेल का Cut-off काफ़ी कम गया है, 81 मार्क्स गया है, तो यहाँ पे वेरिएशन भी रहेगा। हालांकि फीमेल की सीटें बहुत ज़्यादा हैं नहीं, तो मेरे हिसाब से फीमेल की अगर बात करें तो ये 15 टू 20 मार्क्स का वेरिएशन आ सकता है, इससे तो ज़्यादा आएगा। जो यहाँ पे वेरिएशन आएगा वो इससे ज़्यादा रहेगा यहाँ पे। तो 15 टू 20 मार्क्स अगर आप ईडब्ल्यूएस में सेलेक्ट होने वाली हैं तो आपके ज़्यादा होने चाहिए अभी के Cut-off से, ठीक है। ये अगेन प्रेडिक्शन ही मैं बार बार आप रिपीट इसीलिए कर रहा हूँ कि ये प्रेडिक्शन है। क्यों कर रहा हूँ? क्योंकि आप लोग इंडिविजुअली मैसेज करके पूछते हो कि मेरी ये कैटेगरी है, तो ठीक है हम एक बार ही डिस्कस कर लेते हैं। एससी कैटेगरी की हम बात करें तो एससी कैटेगरी के जनरल का Cut-off, एससी कैटेगरी में जो सब कैटेगरी जनरल है उसका Cut-off है 220 मार्क्स। अब 220 मार्क्स अस्सी एससी में अगेन ये चेंजेस ज़्यादा रहेंगे as comparison to general and as comparison to आपका ईडब्ल्यूएस, दोनों के हिसाब से ये ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि अगेन अगर पुराने डाटा या किसी भी एग्जाम का डाटा आप एनालाइज करोगे तो वहाँ पे आपको लगेगा कि डेंसिटी कम है।
तो यहाँ पे मुझे लगता है कि यहाँ पे भी वेरिएशन 50 टू 20 मार्क्स का जाने वाला है। तो अगर इतने मार्क्स आपके ज़्यादा हैं Cut-off से, मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें आप 15 और 20 ऐड कर लो इस मार्क्स में, तो वो आपका फाइनल Cut-off के रेंज में आ जाएगा। ये मेरा प्रेडिक्शन है, ठीक है। फीमेल की बात करें तो फीमेल में अगेन यहाँ पे वेरिएशन रहेगा। फीमेल में टोटल सीटें कितनी हैं, एससी की चार सीटें हैं, तो अगेन यहाँ पे मेरा वही प्रेडिक्शन है कि 15 टू 20 मार्क्स का वेरिएशन यहाँ पे भी रहेगा फीमेल वाले सीट पे भी, ठीक है। और अगर हम एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में आप जनरल की जो है 215 मार्क्स है, तो एसटी कैटेगरी में मुझे लगता है कि इसके आसपास का मतलब 15 टू 20 या 16 टू 21 इसके आसपास का वेरिएशन रहेगा। तो अगेन मैं 15 टू 20 मेरे हिसाब से प्रेडिक्शन रहेगा इसका भी। अगर इतने मार्क्स आपके ज़्यादा हैं तो you can expect कि आपका सिलेक्शन वाली लिस्ट में नाम रहेगा। फीमेल की बात करें एसटी कैटेगरी की, टू सीट्स है, तो अगेन यहाँ पे जब दो ही लोगों का सिलेक्शन होना है तो कुछ भी हो सकता है कि मैक्सिमम वाले का कितना है फिर उसके बाद सीधा कोई दूसरा है जिसका बहुत ज़्यादा कम है। तो हालांकि इसमें काफ़ी ज़्यादा रैंडमनेस है कि वेरिएशन बहुत ज़्यादा हो सकता है, बट स्टिल मुझे लगता है कि ये twenty five twenty to twenty five marks का वेरिएशन यहाँ पे आ सकता है कि अगर इससे आपके जो ज़्यादा मार्क्स हैं ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव तो you can expect कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये वेरिएशन रहा आपके इस कैटेगरी का। यहाँ पे आपको ओबीसी के मार्क्स नज़र आ रहे हैं ना, ओबीसी कैटेगरी का Cut-off नज़र आ रहा है, तो ओबीसी के कैटेगरी में थोड़ा सा मुझे लगता है कि बाकी इन दोनों कैटेगरी एससी एससी से कैटेगरी से वेरिएशन कम रहेगा। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि फाइव टू सेवन मार्क्स अगर आपके ज़्यादा हैं, फाइव टू सेवन या मैक्स टू मैक्स आप कह लो टेन मार्क्स, ठीक है, इससे ज़्यादा के वेरिएशन मेरे हिसाब से नहीं आने चाहिए, बट मुझे मोस्ट प्रॉब्ली लगता है कि फाइव टू टेन मार्क्स के वेरिएशन में हो जाएगा, लिस्ट जितनी सीटें हैं उतनी फुलफिल हो जाएंगी। फाइव टू टेन मेरे हिसाब से आप मान के चलो कि वेरिएशन आना चाहिए इसमें। और अगर हम फीमेल की बात करें तो फीमेल में अगेन ट्वेल्व टू फिफ्टीन मार्क्स का वेरिएशन के चांसेज है यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी की अगर हम बात कर रहे हैं तो। अगर हम एमबीसी की बात करें, अति पिछड़ा वाले ओबीसी की बात करें, तो यहाँ पे जो वेरिएशन होगा आपका ये होगा ट्वेल्व टू फिफ्टीन मार्क्स के अराउंड, और यहाँ पे जो वेरिएशन होगा अगेन आप कह सकते हो थर्टीन टू फिफ्टीन मार्क्स के अराउंड। तो ये मेल फीमेल दोनों हैं, एमबीसी की बात हम कर रहे हैं, अति पिछड़ा की बात कर रहे हैं हम। तो ये मेरे हिसाब से प्रेडिक्शन है कि इतने मार्क्स आपके आ सकते हैं। बाकी दो रिजर्व कैटेगरी नीचे भी नज़र आ रही है, इनकी हम बात इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि इनका तो काफ़ी रैंडम हो सकता है, इनके डाटा में रैंडमनेस हो सकती है कि पहले जो जितने लोग हैं उनमें से किसी के जो मार्क्स हैं दूसरे वाले को हो सकता है कि दूर दूर तक चालीस पचास नंबर का डिफरेंस आ जाए, कोई है ही नहीं, फिर उससे कम मार्क्स हैं, तो फिर इसमें रैंडमनेस है, इसलिए मैं यहाँ पे इन दोनों लोगों का प्रेडिक्शन नहीं कर पा रहा हूँ। जहाँ पे थोड़ी सी सिमिलरिटी होती है, मार्क्स की डेंसिटी का वेरिएशन थोड़ा एक जैसा होता है, वहाँ पे हम प्रेडिक्शन कर सकते हैं कि कितने मार्क्स का वेरिएशन आ सकता है, मगर जहाँ पे रैंडमनेस ज़्यादा है वहाँ पे नहीं कर सकते हैं। तो ये मेरा कुछ प्रेडिक्शन रहा आपके कैटेगरी वाइज, काफ़ी लोग पूछ रहे थे तो मैंने बना दिया है। अगेन मैं फिर से कह रहा हूँ ये प्रेडिक्शन ही है, फाइनल रिजल्ट तो जब आएगा तभी पता चलेगा कितना वेरिएशन है। But this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.